हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanxp। तो आज के ऑनलाइन टेस्ट में हम डिस्कस करेंगे triple C new syllabus chapter number seven पे आधारित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये चैप्टर नंबर सेवन का फोर्थ पार्ट है। अगर आप प्रीवियस पार्ट के वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus chapter wise question नाम से एक प्लेलिस्ट है, जहां से आप प्रीवियस सभी चैप्टर्स पे आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख सकते हैं। तो I hope आप सब रेडी होंगे। तो देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। और अगर आप इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ना चाहते हैं तो आप शाम को आठ बजे हमारे साथ इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ सकते हैं। तो ये आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, फेसबुक पर आप अपने दोस्त के पोस्ट को कहां देखते हैं? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। फेसबुक पर आप अपने दोस्त के पोस्ट को कहां देखते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, न्यूज फीड। एक ऑप्शन होता है जहां पे आपके फ्रेंड्स के द्वारा पोस्ट किए गए जो पोस्ट होते हैं उसे आप देख सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, फेसबुक पर अधिकतम कितने दोस्तों को जोड़ सकते हैं? One thousand, two thousand, five thousand या फिर कोई सीमा नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, फेसबुक पर आप एक साथ पांच हजार फ्रेंड्स को जोड़ सकते हैं। ब्लॉग शब्द दो शब्दों का संयोजन है। बिल्कुल सही, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वेबलॉग, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं ब्लॉग। और अगला क्वेश्चन है, जब आप मोबाइल फोन पर उत्पाद खरीदते हैं तो लेन देन को क्या कहा जाता है? ई कॉमर्स, एम कॉमर्स, web वाणिज्य या फिर इनमें से कोई नहीं। और अगले ऑनलाइन टेस्ट से हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर एट पे आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो अगला टेस्ट देखना बिल्कुल मत भूलिएगा और प्रीवियस सभी ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस आप देखते रहिए। हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus chapter wise question नाम से एक प्लेलिस्ट है, जहां से आप प्रीवियस सभी ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एम कॉमर्स, जिसको बोलते हैं मोबाइल कॉमर्स। अगर आप अपने मोबाइल फोन के माध्यम से कोई ऑनलाइन उत्पाद या प्रोडक्ट खरीदते हैं या कोई लेन देन करते हैं तो उसको बोलते हैं एम कॉमर्स। और अगला क्वेश्चन है, e governance का मतलब क्या है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, इंटरनेट के माध्यम से सार्वजनिक सेवाओं का वितरण, जिसको बोलते हैं e governance. और अगला क्वेश्चन है, फेसबुक पर कितने प्रकार की प्रतिक्रियाएं होती हैं? ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है।
बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी सिक्स। फेसबुक पर टोटल छह अलग अलग तरह की प्रतिक्रियाएं होती हैं। और अगला क्वेश्चन है, व्हाट्सएप ग्रुप में किसी व्यक्ति को चिन्हित करने के लिए किस सिंबल को लगाते हैं? तो अगर आप व्हाट्सएप पे किसी ग्रुप में किसी पर्टिकुलर पर्सन को इंडिकेट करना चाहते हैं, उसे चिन्हित करना चाहते हैं, तो इनमें से किस सिंबल का इस्तेमाल करेंगे? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C at. At the rate symbol का इस्तेमाल किया जाता है ग्रुप में किसी व्यक्ति को चिन्हित करने के लिए। और अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट पर पॉपअप से क्या तात्पर्य है? सबसे पहला ऑप्शन है browser, search engine, instant messaging या फिर ऑनलाइन विज्ञापन। कई बार जब आप इंटरनेट पे किसी वेबसाइट को एक्सेस करते हैं, ब्राउज करते हैं, तो आपने देखा होगा वहां पे पॉपअप ब्लॉक्स ओपन होते रहते हैं, तो इसका क्या तात्पर्य है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ऑनलाइन विज्ञापन। अब ये विज्ञापन कई अलग अलग तरह के हो सकते हैं। हो सकता है उसी वेबसाइट से रिलेटेड कोई मैसेज दिया जा रहा हो, कोई नोटिफिकेशन हो, कोई नोटिस हो, या फिर यहाँ पे इंटरनेट से किसी भी तरह की विज्ञापन भी दी जा सकती है, जैसे कि जो प्रोडक्ट्स होते हैं या जो कॉमर्शियल प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी भी विज्ञापन पॉपअप के माध्यम से दी जाती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ऑनलाइन विज्ञापन। तो अगला क्वेश्चन है, फेसबुक की किसी पोस्ट में अधिकतम कितने कैरेक्टर प्रयोग किए जा सकते हैं? ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, अगर आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर नहीं पता है तो कहीं पे नोट डाउन कीजिएगा। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए तिरसठ हजार दो सौ छह अधिकतम कैरेक्टर आप फेसबुक में किसी एक पोस्ट में टाइप कर सकते हैं या लिख सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, यदि कोई कंपनी एकीकृत ग्राहक को उत्पाद बेचती है तो वह क्या कहलाता है? C to C, C to B, B to C या फिर बी टू बी। और इस सीरीज के सभी क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में पहले पूछे जा चुके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो आप इस सीरीज के सभी वीडियोस को जरूर देखिए, आपको ट्रिपल सी एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगी। प्लस अगर आप UPPCL TG टू जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उस एग्जाम के लिए भी ये सीरीज काफी इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ साथ आप सिलेबस भी कंप्लीट करते रहिए। सिलेबस कंप्लीट करने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम से एक प्लेलिस्ट है, जहां पे आपको सत्तावन वीडियोस में पूरा कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा। तो आप यहां से फ्री ऑफ कॉस्ट अपना सिलेबस तैयार करते रहिए और साथ में आप हमारे चैनल के माध्यम से प्रैक्टिस करते रहिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C, B to C means business to consumer. और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सोशल मीडिया का उदाहरण नहीं है? ट्विटर, माइस्पेस, जीमेल या फिर फेसबुक।
बिल्कुल सही, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जीमेल, जो कि सोशल मीडिया का उदाहरण नहीं है। और अगला क्वेश्चन है, ई लर्निंग तकनीक किस पर आधारित है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग तकनीक या फिर सी बी टी, इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसका फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग। अगला ऑप्शन है स्ट्रीमिंग या फिर ऊपर के सभी। मींस ई लर्निंग टेक्नोलॉजी इनमें से किस पे आधारित है? तो ई लर्निंग में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का भी इस्तेमाल किया जाता है, कंप्यूटर आधारित ट्रेनिंग का भी इस्तेमाल किया जाता है, स्ट्रीमिंग का भी इस्तेमाल करते हैं जिसमें ऑडियो वीडियो स्ट्रीमिंग करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऊपर के सभी। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, किस राज्य ने ई प्रगति सेवा की शुरुआत की? ये क्वेश्चन भी कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है क्योंकि ये क्वेश्चन e governance से रिलेटेड है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, आंध्र प्रदेश या फिर महाराष्ट्र। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश। ई प्रगति सेवा की शुरुआत आंध्र प्रदेश द्वारा की गई थी। और अगला क्वेश्चन है, आउटलुक के साथ अटैचमेंट की अधिकतम सीमा क्या है? इस क्वेश्चन को कई अलग अलग तरह से पूछा जाता है। जैसे पूछा जाता है कि जीमेल में अटैचमेंट की सीमा क्या है या अधिकतम कितने साइज की फाइल को अटैच किया जा सकता है। इसी तरह से याहू से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि याहू मेल के माध्यम से आप कितने साइज की फाइल को अटैचमेंट में इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस क्वेश्चन में पूछा गया आउटलुक के साथ अटैचमेंट की अधिकतम सीमा क्या है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगर आप आउटलुक का इस्तेमाल करते हैं तो वहां पे फाइल अटैचमेंट करने की मैक्सिमम लिमिट होती है ट्वेंटी एम बी। और अगर आप जीमेल या याहू के माध्यम से आप कोई अटैचमेंट करते हैं या कोई फाइल सेंड करते हैं तो वहां पे जो अधिकतम लिमिट होती है वो होता है ट्वेंटी फाइव एम बी। और अगला क्वेश्चन है, फेसबुक पर अधिकतम कितने मिनट का वीडियो अपलोड कर सकते हैं? और आप सभी हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। आपको सर्च करना है gyanxp, यहाँ पे हमारा फेसबुक पेज मिलेगा, आप इसे जरूर फॉलो कीजिएगा क्योंकि यहाँ पे हम एग्जाम से रिलेटेड जो अपडेट्स होते हैं उनको हम अपडेट करते रहते हैं, तो आप इस पेज को फॉलो कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, दो सौ चालीस मिनट के अधिकतम साइज के वीडियो को आप फेसबुक पर अपलोड कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, ओ एल एक्स का पूरा नाम क्या है? आप सभी ने बहुत सुना होगा इसके बारे में, जल्दी से बताइए इसका फुल फॉर्म क्या होता है।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, online exchange, O L X का फुल फॉर्म होता है। और अगला क्वेश्चन है एन ई जी पी का पूर्ण रूप क्या है या पूरा नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C, national e governance plan. और अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय ई शासन योजना जिसको बोलते हैं एन ई जी पी की स्थापना कब हुई? ये सभी ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में कई कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, अठारह अगस्त दो हज़ार छह को नेशनल e governance प्लान की शुरुआत हुई या स्थापना हुई। और अगला क्वेश्चन है एन ई जी पी के तहत सी एस सी का पूर्ण रूप क्या है? आप सभी ने सी एस सी सेंटर के बारे में सुना होगा, जहां पे आप अपने सर्टिफिकेट्स बनवाते हैं, जैसे कि इनकम या कास्ट, इस तरह के कई सारे सर्टिफिकेट होते हैं जो आप सी एस सी सेंटर से बनवा सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C, common service centre, जो कि आता है एन ई जी पी के तहत। यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सी एस सी किसके तहत आता है। वहां पे कई सारे ऑप्शंस दिए जा सकते हैं, उनमें से एक ऑप्शन होगा N E G P means national e governance plan के तहत आता है C S C, common service centre. और अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा माइक्रो ब्लॉगिंग उदाहरण है? ट्विटर, टम्बलर, पिंटरेस्ट या फिर उपरोक्त सभी। और कई बार यहाँ पे इस क्वेश्चन को दूसरी तरह से पूछा जाता है, ट्विटर किसका उदाहरण है? तो ट्विटर माइक्रो ब्लॉगिंग का उदाहरण है। अगर हम टम्बलर, पिंटरेस्ट की बात करें और ट्विटर की बात करें तो ये तीनों ही माइक्रो ब्लॉगिंग के उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। ये सभी माइक्रो ब्लॉगिंग के उदाहरण हैं। और अगला क्वेश्चन है स्वयं ऐप किसके लिए विकसित किया गया है? तो स्वयं एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है स्टूडेंट्स के लिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, विद्यार्थी। स्वयं ऐप को स्टूडेंट्स के लिए लर्निंग पर्पसेस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। और अगला क्वेश्चन है उमंग ऐप के लिए आधार संख्या जरूरी है। तो बेसिकली इस क्वेश्चन में पूछा गया है क्या अगर आप उमंग ऐप पे रजिस्ट्रेशन करते हैं या रजिस्टर करते हैं तो वहां पे आधार संख्या देना जरूरी है।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B false. Umang app में आप अपने मोबाइल नंबर के माध्यम से रजिस्टर कर सकते हैं। आप चाहें तो वहां पे अपना आधार नंबर भी इंसर्ट कर सकते हैं या उसके साथ में लिंक कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, फेसबुक ने वीडियो शेयरिंग के लिए क्या पेश किया है? जैसे गूगल ने एक प्लेटफॉर्म डेवलप किया है यूट्यूब, जो कि वीडियो शेयरिंग के लिए, इसी तरह से फेसबुक ने भी एक अपना प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। तो इसमें पूछा गया उस प्लेटफॉर्म का नाम क्या है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फेसबुक वॉच। ये भी क्वेश्चन कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको याद रखिएगा। फेसबुक वॉच नाम से फेसबुक ने एक वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। और अगला क्वेश्चन है, डिजिटल लॉकर के लिए कौन सा बयान गलत है, मींस कौन सा स्टेटमेंट गलत है? क्लाउड स्टोरेज है, वन जी बी भंडारण मींस स्टोरेज उपलब्ध है, केवल जे पी जी, पी एन जी और पी डी एफ फाइल रखते हैं या सुरक्षित नहीं है। जल्दी से बताइए इसमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है। तो अगर हम डिजी लॉकर की बात करें तो एक क्लाउड स्टोरेज होता है, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और अगला स्टेटमेंट है वन जी बी स्टोरेज मिलता है, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। आप डिजी लॉकर में जे पी जी, पी एन जी और पी डी एफ तरह की फाइल्स को ही स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे तीसरा स्टेटमेंट भी करेक्ट है। और अगला स्टेटमेंट है सुरक्षित नहीं है, जो कि स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि डिजी लॉकर एक सुरक्षित सिक्योर क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म है। तो अब आइए देखते हैं आज के टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन, सारथी एप्लीकेशन को कब जारी किया गया? यहां से एक और क्वेश्चन बनता है, सारथी का फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको भी आप कहीं पे नोट डाउन कर लीजिएगा। Synergised advance application rail travel help and information, Sarathi का फुल फॉर्म होता है। तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, सारथी एप्लीकेशन को कब लॉन्च किया गया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, दो हज़ार सत्रह में सारथी एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। तो ये था आज के टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं इससे काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ये कुछ ई बुक्स हैं जो कि हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे अवेलेबल है, आप चाहें तो इन ई बुक्स को ले सकते हैं। और जल्दी आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की भी एक ई बुक अवेलेबल होने वाली है, जिसका लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिलेगा gyanxp डॉट कॉम पे, तो आप चाहें तो इसको भी ले सकते हैं। और अगर आप इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ना चाहते हैं तो शाम को आठ बजे हमारे साथ इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ सकते हैं। और अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ट्रिपल सी स्टडी से रिलेटेड हर एक कंटेंट अवेलेबल है, video lectures, mock test, model paper, सारी चीजें इस वेबसाइट पे अवेलेबल है। आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहां से अपनी पूरी तैयारी कर सकते हैं।
ओके, तो उम्मीद है आप सभी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करें ताकि जब भी हमारी कोई लाइव क्लास या लाइव टेस्ट स्टार्ट होता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और अगर आप ओ लेवल की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। ओ लेवल न्यू सिलेबस की वीडियोस अपलोड होने स्टार्ट हो चुके हैं, ऑलमोस्ट दो सब्जेक्ट के वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। जल्दी बचे हुए सब्जेक्ट्स के भी वीडियोस हम अपलोड करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले ऑनलाइन टेस्ट में। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.